कहने को तुमदप्रदेश की सरकार ने आदिवाथी विकास खंडों में पेशा की नियम लागू कर दिये है लेकिन इन नियमों का पालन सरकार ही नहीं कर रही है इसका ताजा उधरन पालाघार जिले के बैहर तहसील में देखने मिला है जहां सरकार के एक निरने से आदिवास्यों की निस्तार भूमी पर संकट खड़ा हो गया है और इस निरने को अमल में लाने प्रशासन ने आदेश भी जारी कर दिया है आदेश भी ऐसा या वैसा नहीं है बलकि चारागाहा की 12 हेक्टेर भूमी याने की 30 एकर जमीन से जुड़ा हुआ है इसी को लेकर मानिकपुर गाओं में निवास रतादिवासी परिवार प्रशासन की इस आदेश के विरुद्ध विसेश ग्राम सभा कर रहे है क्योंकि सरकार में ही उने पेशा कानून के तहद भूमी अधिगरण और सरवेक्षन के लिए ग्राम सभा की अनुमती का अधिकार दे रखा है लेकिन विडम बना ये है कि सरकार के इस आदेश में ग्राम सभा के अधिकारों को पूरी तरह से नजर अंदास भी किया गया है दरसल बात आदिवास्यों के अधिकारों की है उनके निस्तार से जुड़ी भूमी की है और वन संसादनों पर अधिकार की भी है इसलिए ग्राम सभा की इस बैठक में छेतर के विधायक संजय उई के है जिला पंचायत के सदस्य मंसा राम मरावी है और सामाजी कारेकरता द्रोप किशोर मरावी भी है हालां की ग्राम सभा के निर्नय में इनके समर्थन की कोई जरूरत नहीं है लेकिन ये सामिल हुए है क्योंकि बात आदिवाशियों को वन अधिकार कानून के तहत मिले अधिकारों को दिलाने की है वन संसादनों पर मिले सामुदाईक अधिकारों को प्राप्त करने की है सायद यही वज़ है कि ग्राम सभा की इस बैठक को विधायक की वोर से कानूनी शमर्थन मिल रहा है ताकि सरकार के निर्ने पर प्रशाशन के आदेश पर ग्राम सभा का निर्ने सब से उपर हो और चारागाहा की 31 भूमी पच्छती पूर्ती वनी करन का आदेश निरस्त हो भी किया जाकर चर्चा की गई चर्चा के दवरान उपस्ति सदस्यों के द्वारा एक मतेन होकर कहा गया कि ग्यापन में इंगीत भूमी खसरा क्रमांग 13 बटे एक रगबां 12 पायम 22 सेप्टर भूमी राणी अवन की बाहिद लोधी पर योजना को भूमी आदेश लिए जाने है तो प्रस्ता और ग्राम सभा में सरुसहमती से पारिख है आपको पताते कि मद्ध्रतेश सरकार के द्वारा नर्मदा पुरम जिले की बनखेडी तहसील के गाव धड़ाव पड़ाव के पास दूधी नदी पर सीचाई परियोजना का निर्मान किया जा रहा है इस परियोजना के निर्मान से वन भूमी प्रभावित हो रही है इसी प्रभावित वन भूमी के विरुद्ध छतिपूर्ती वनिकरन हेतु बालागार जिले के गाव मानिकपूर में इस्थीत खसरा नमबर 13 बटा एक बारा हेक्टेर से अधीक रगबा आबंटीत किये जाने का आदेश जारी हुआ है जिसके लिए बैहर तहसिलदार नया नुविभागी अधिकारी लोग निर्मान मिभाग कारेपालन एंत्री मदप्रदेश पूर्व विद्धूत वित्रन कमपनी बैहर उपवनमंडल अधिकारी सामान ने बैहर और ग्राम पंचाय सरपंच यम सच्यू पिपरिया को पत्र प्रेशीद किया है चुंकि यह गाउक पेशा कानून वाले आदिवासी बाहुल बैहर विकासखन का हिस्सा है इसी को लेकर यहां निवासरत आदिवासी परिवार प्रशासन के आदेश के विरुद्ध ग्राम सभा के माध्यन से अपना विरोध दर्ज कर रहे है और छेत्रिय विधायक से मार्ग दर्शन प्राप्त कर आगे की कानूनी प्रिक्रिया को पूरा कर रहे है प्राप्त लाने लग लग गएंगे चुई मिट्टी हमको कहां मिलता है तो जहां तक आपके उससादन का उत्योग होता है वह आपके समुदाइक संद्वन के समुदाइक संसादन का इरिया आथा वहां पर भी आपको आपको मालिकाना अठ्था पठ्था बनका मिलेगा किसी से मांगनी रहे आपको उसको लेने का हग है यानि उसको मानने ता सासन ने आपको दी है तो कि अगर आप उसको देखते हैं तो बिटिस सासन में जब बिटिस गौवर्मेंट थी जब पूरा जंगल हमारे कभजे में था और जब उन्होंने वन अधिकार मनने भारती वन अधिनियम बना तो आदिवासियों के लिए वनों को सोतंत रखा है ना और जब तदकालिंग गौवर्मेंट जो थी 2006 में उन्होंने आपको उस पर पूरा का पूरा अधिकार दिया है लेकिन उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा हम लोग कई प्रस्ताव बहुमत से पा प्रस अधरे को लेने की लते क्यों पम क्यों करेंगे आपके बन के बन की आपको कहा तक्ति है Aber for इसके बाद कुन सा गाउआईगा Danan के जंडीजां के पॉहनी से आप के लाते हैं कि जेसे आपको चींदी लगती है पहीं हैं तो चींदी कहां से लाते हो हुआ और जंगल आपके निस्तार के जंगल में願い अगर आपको जल्भी लकडि यहां मिलती है या अपन मुलाइन पत्ता लेके आते हैं लादे की नहीं तादी विहाओं में आदने हमारे को जुरुरत पड़ती है कुम्री छातर धाबा बनाता तो पूर कभी हमारे निस्तार से अगर हमारे यहां से दूर के जंगल में तो वो भी उसमें पिन में आएगा इसे मू उसको हम उसको सिफर करते कमुनिटी फॉर्स राइड है ना यहने वनों के संसाधनों का अधिकार समुदाइक उसमें दो तरह की फॉर्म पढ़े गए जैसे अभी सरपंच लोग लेते हैं जैसे फारेश्ट वभी ताया आपका तलाब बना तलाब अगर कई फारेश की जमि प्रूमी समुदाइक दाव मिलता है लेकिन समुदाइक संसाधन के जो बनके समुदाइक संसाधन के दावों में कोई सीमा नहीं है आपकी तक का निस्तार है वहां तक के निस्तार के लिए आपको पट्टा दिया जाएगा